नागिन 3 में अब तक का सबसे बड़ा ट्विस्ट आने वाला है जी हाँ एक ऐसा ट्विस्ट जो फैंस की नीन उड़ा देगा ये कहने में कोई grace नहीं है कि नागिन अपने तीन सीजन के साथ हमेशा दर्शकों की पहली पसंद बन गया है इस बार बंद करने से पहले एक तक अपूर शो के लिए एक जबरदस climax लेकर आई है ये तो हम आपको पहले बता चुकी है नागिन 3 में फाइनल एपिसोड में मौनी रॉय, अरजुन बजलानी और करनवीर बोरा की वापसी होने वाली है ये तीरों हमेशा से नागिन का एक बड़ा हिस्सा रही है शो की शुरुआत के साथ अब शो का आंध भी इन ही तीरों के साथ होने वाला है ये खबर तो पहले से नागिन 3 के फैंस बड़ी खुशखबरी साबित हुई है लेकिन शो से जुड़े एक चौकाने वाले दिल्चस्प जानकारी आई है मिली जानकारी के इनुसार नागिन 3 में तमसीर की शक्ति के आगे बेला हार जाएगी जिसके चलते तامसीर अपनी काली शक्ति से बेला और माहिर को मार देगी लेकिन कहानी में बड़ा ट्विस्ट तब आएगा जब शो में एक साथ 24 साल का लीप आएगा इस लीप के बाद तमसी बड़ी हो जाएगी साथ ही बेला और माहिर का पुनर जनब होगा यानि 24 साल बाद बेला और माहिर लोट कर दुबारा अपनी मौत का बदला लेने के लिए तमसी के पास आते हैं यानि कुल मिला कर देखा जाए तो नागिन 3 के फैंस के लिए हर वीकेंड धमाकेदार होने वाला है आपको कैसी लगी है खबर कमेंट करके हमें जरूर बताइए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल चेलेविजन की ऐसी ही अपडेट्स के लिए